Then 2.35, time for 20 oscillations of a pendulum is measured as T1 is equals to 39.6 second, T2 is equals to 39.9 second, T3 is equals to 39.5 second. What is the precision in the measurements? What is the accuracy of the measurement? ये भी अच्छा क्वेश्चन है। प्रिसीजन तो खैर बहुत ईजी है इसके अंदर। आप देखिए तीनों रीडिंग्स को। अब जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर पॉइंट के बाद सिर्फ एक डेसिमल प्लेस का अंतर आ रहा है, इसीलिए इसका लीस्ट काउंट क्या होगा, 0.1। यही आपका प्रिसीजन होता है। जैसे आप स्केल में 5.4 सेंटीमीटर, 5.9 सेंटीमीटर, 14.3 सेंटीमीटर, एक नॉर्मल 15 सेंटीमीटर जो स्केल आती है, इस तरह की रीडिंग्स लेते हैं। आपने कभी भी 5.45 इस तरह की रीडिंग नहीं ली है स्केल में, क्योंकि यूनिट्स सिर्फ एक डेसिमल प्लेस तक ही अवेलेबल रहते हैं। तो इसका लीस्ट काउंट क्या होता है, 0.1 सेंटीमीटर। ठीक, ये इसका प्रिसीजन है। तो यहाँ पर भी आप देखिए ठीक इसी तरह पॉइंट के बाद ओनली वन डेसिमल प्लेस है, तो उसका लीस्ट काउंट क्या होगा, 0.1 सेकेंड। तो clearly this implies precision 20 oscillations के लिए is equals to 0.1 second. ये इसका आंसर है। ऐसा आपके टेक्स्ट बुक में भी दिया है। अब अगर आपसे पूछा जाए कि वन ऑसिलेशन के लिए क्या होगा, सीधी सी बात है, आपने 20 ऑसिलेशन के लिए लिया है, 3 सेट ऑफ रीडिंग्स को लिया है, तो हर एक रीडिंग के लिए अगर आप वन ऑसिलेशन पे रीडिंग देखें तो वो क्या होगी, 0.1 डिवाइडेड बाय 20। तो प्रिसीजन फॉर वन ऑसिलेशन ये आपका हो जाएगा 0.1 डिवाइडेड बाय 20, मतलब 0.005 सेकेंड। ये दोनों आपके आंसर्स हैं। यहाँ पे इन्होंने बोला है मेजरमेंट्स, अगर मेजरमेंट्स आप बोलते हैं 20 ऑसिलेशंस के लिए तो 0.1, और अ सिंगल मेजरमेंट आप बोलते हैं तो 0.005 सेकेंड। ठीक, चलिए अब इसका next part, what is the accuracy of the measurement. यहाँ पर आप कंफ्यूज ना होइएगा, एक्यूरेसी से इनका मतलब है एरर, मैक्सिमम एरर। ठीक है, क्योंकि आप एक्यूरेसी में पढ़ते आए हैं कि नियरेस्ट वैल्यू या मीन वैल्यू से आपकी मेजर्ड वैल्यू कितना क्लोज है। अगर हम इसको उल्टा बोलें तो एरर, जितना एरर आ सकता है उसको हटाने के बाद आपकी वैल्यू क्या है, वो होती है आपकी एक्यूरेसी। तो एक्यूरेसी आपकी क्या है, मैक्सिमम एरर। अब इसको कैसे निकालेंगे आप, इसमें पहले तो आपको इन तीनों रीडिंग का मीन लेना पड़ेगा, जिससे आपको मीन वैल्यू मिलेगी। अब मीन वैल्यू 20 ऑसिलेशंस के लिए कुछ होगी तो एक ऑसिलेशन के लिए क्या होगी, that value divided by 20। अब उस वैल्यू को आप इंडिविजुअल वैल्यू से कंपेयर करेंगे तो जहां पर मैक्सिमम पॉसिबल एरर होगा वो आपकी एक्यूरेसी होगी। ठीक, देखिए करके दिखाता हूं मैं। ये आप मान लीजिए आपका फर्स्ट पार्ट, अब ये सेकंड पार्ट। तो पहले एवरेज, टाइम ऐसा आपकी बुक में दिया है। इस तरह से उन्होंने सॉल्व किया है। तो 39.6 plus 39.9 plus 39.5 the whole divided by three इसको आप सॉल्व करेंगे तो आपको ये मिल जाएगा 39.6 हालांकि ये 39.66 ऐसा कुछ मिल रहा था, पर हमने क्या करा है, यहाँ पर थोड़ा सा एस को देखा है। इधर आप देखिए आपका एस एफ थ्री था और साथ ही साथ आपका प्रिसीजन भी क्या था, वन डेसिमल प्लेस तक था। तो आपकी रीडिंग भी हमने वन डेसिमल प्लेस तक ही ली है ट्वेंटी ऑक्सीलेशन के लिए। ट्वेंटी ऑक्सीलेशन के लिए zero point one, one decimal place, तो रीडिंग भी up to one decimal place. इसीलिए मैंने थर्टी नाइन पॉइंट सिक्स लिखा है, सिक्स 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 नहीं लिखा है। ओके, तो थर्टी नाइन पॉइंट सिक्स सेकंड ये आपको मिल गया एवरेज टाइम। अब फॉर ट्वेंटी ऑक्सीलेशंस आपका ये था, तो फॉर वन ऑक्सीलेशन ये क्या हो जाएगा, thirty nine point six divided by twenty, तो ये आपको मिल जाएगा वन पॉइंट नाइन एट सेकेंड। ठीक, और इसको आप दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं। आप thirty nine point six divided by twenty कीजिए, thirty nine point nine divided by twenty कीजिए, thirty nine point five divided by twenty कीजिए और उसका मीन ले लीजिए, तो भी आपको यही वैल्यू मिलना है। देखिए वो भी करके दिखा देता हूँ मैं। और ऑल्टरनेटिवली thirty nine point six divided by twenty, तो ये one point nine eight comma thirty nine point nine divided by twenty, तो ये one point nine nine five comma तो वन पॉइंट नाइन सेवन फाइव। ठीक, अब इन तीनों का भी मीन ले लीजिए, आपको मिलता five point nine five divided by three, तो अगेन आपको ये वन पॉइंट नाइन एट मिलता। ठीक, अब आप देखिए यहाँ पर आपकी जो मीन वैल्यू है वो है वन पॉइंट नाइन एट सेकेंड और इंडिविजुअल वैल्यू क्या है one point nine eight, one point nine nine five और वन पॉइंट नाइन सेवन फाइव। तो सबसे ज़्यादा जो वेरिएशन आ रहा है वो इस वैल्यू में आ रहा है, तो आपका मैक्सिमम एरर जिसको आप कह सकते हैं एक्यूरेसी, ये क्या हो जाएगा, this value minus mean value, तो ये आपको मिल जाएगा zero point zero one five second. ये है आपकी एक्यूरेसी, ये इसका आंसर है। ठीक, हद से हद इतना एरर पॉसिबल हो सकता है उस वैल्यू में जिसमें सबसे ज़्यादा वेरिएशन आ रहा है with respect to your mean value.